आप में से काफ़ी सारे लोगों के पास ऑटो होगा जिसका insurance करना हर साल ज़रूरी होता है। ऐसे में अगर आप खुद से अपना ऑटो का insurance करना चाहते हैं ताकि आपको कम से कम दाम में हो जाए, तो कैसे करेंगे वो सारी चीज़ें इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम विजय है और आप देख रहे हैं Vijay Solutions. तो सबसे पहले बता देते हैं कि insurance जब आप किसी एजेंट से कराते हैं तो काफ़ी बार जो है आपको महंगा देता है और आपको उतना बजट नहीं होता, मतलब उतना पैसा आप नहीं खर्चा करना चाहते हैं, तो आप ऑनलाइन जो है मैंने ज-, मैं जैसा बताने जा रहा हूँ ऐसे चेक कर लेना, आपका जो है कम दाम में खुद ही आप कर लोगे अगर आप मेरा वीडियो सही से देखोगे तो। और देखने के बाद पॉलिसी कॉपी भी आपको तुरंत मिल जाएगा, तो ये नहीं है कि आप कहीं जाना पड़ेगा या कुछ भी ऐसा है, तुरंत पॉलिसी कॉपी मिल जाएगा। सिंपल सा किसी पास के साइबर कैफे वाले के पास चले जाना या किसी भी जो कंप्यूटर की दुकान होगा वहाँ पे चले जाना, वो लोग प्रिंट करके आपको दे देगा, वही आपका ओरिजिनल के रूप में काम करेगा। तो चलिए आप बिना देरी के बता देते हैं कि कैसे जो है आप अपने ऑटो का insurance करेंगे। उसके लिए आपको क्या करना है, पॉलिसी बाजार के इस वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहां से आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं, या आपको जो है हमारे इस वेबसाइट पर भी आ सकते हैं, इस वेबसाइट का भी लिंक रहेगा। तो यहाँ पे आकर के आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे आना है, यहाँ पे देख लिख, देख सकते हैं लिखा हुआ है commercial insurance online, आपको सिंपल सा इस पर क्लिक करना है तो यही वेबसाइट खुल जाएगा जो मैंने अभी आपको दिखाया है, यही खुल जाएगा। या आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी यहाँ पे देखेंगे इस पे, तो यहाँ पे भी दिख जाएगा कॉमर्शियल insurance, देख सकते हैं यहाँ पे लिंक दिया हुआ रहता है। कमेंट में भी आप जाएंगे यहाँ पे कमेंट में, तो यहीं पे आपको लिंक मिल जाएगा। आप यहाँ पे मैंने दो तीन तरीके से बता दिया, कहीं से भी आप चले जाना, क्लिक करके आपको जो है सिंपल सा इस वेबसाइट पर आ जाना है। अब इस वेबसाइट पर मान लीजिए कि आप आ गए, सो आपको क्या करना है, यहाँ पे नाम दे देना है, जो भी आपका नाम है, मान लीजिए कि मैं अपना ही नाम देता हूँ, विजय दे देता हूँ, तो जो भी आपका नाम होगा वो आपको दे देना है। यहाँ पे वो नाम देना है जिसके नाम से गाड़ी है, मतलब आरसी पे जिसका नाम है वही नाम आपको यहाँ पे देना है, कुछ अलग नहीं करना है। उसके बाद जो है जो मोबाइल नंबर होगा आपका वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है, और यह करने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं या कुछ इस तरीके से खुलेगा। यहाँ पे चूंकि आपको ऑटो का insurance करना है तो इसलिए देख सकते हैं कि यहाँ पे ऑटो का साइन यहाँ पे बना हुआ है। आपको सिंपल सा इस वाले बॉक्स में ही क्लिक करना है। चलिए मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ। जैसे इस पर क्लिक करते हैं इस तरीके से आ जाता है, पूछा जाता है कि किस कंपनी का गाड़ी है, तो जिस भी कंपनी का आपका ऑटो होगा वो आपको यहाँ पे चुनना होता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि 10 कंपनी जो है यहाँ पे होता है, तो इसमें से जो सा भी होगा चुन लेना है। अगर मान लीजिए कि कई बार जो है इसमें नहीं होगा तो आपको ये देख रहे हैं लिखा हुआ है अदर मैन्युफैक्चरर, इस पर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद यह खुल जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसको ओपन करना है। जो भी कंपनी का आपका गाड़ी होगा उसका सारा लिस्ट यहाँ पे मिल जाएगा। जो जो कंपनी ऑटो insurance ऑटो जो है बनाती है, auto rickshaw बनाती है, उन सबों का आपको देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपल से क्या करना है, यहाँ से कंपनी चुन लेना है। चलिए मैं कोई भी एक कंपनी जो है ले लेता हूँ, मान लीजिए कि चलिए बजाज ही ले लेता हूँ। उसके बाद जो है मॉडल कहा जा रहा है, तो यह मॉडल आपके आरसी पे लिखा हुआ होता है, वहां पे आप सही से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो जो मॉडल होगा, मान लीजिए कि यहाँ पे सारा लिखा हुआ रहता है, इसमें से आपको चुनना होगा।
अगर आपको परेशानी आता है यहाँ पे चुनने के लिए तो आप मुझे अपना आरसी मुझे भेज देना, मैं आपको सारे चीज़ें करके और भेज दूंगा, तो आपको जो है परेशानी नहीं आएगा। चलिए मान लीजिए कि मैं यहाँ पे कोई भी एक जो है चुन लेता हूँ। चलिए मान लीजिए कि टेम्पो ही चुन लेता हूँ। उसके बाद जो है यहाँ पे कहा जा रहा है कि वेरिएंट कौन सा है, जो सा भी वेरिएंट होगा वो आपको चुन लेना। मान लीजिए कि सेवन सीटर ऑटो है तो आपको यह चुन लेना है। और इस तरीके से जो यह मॉडल वेरिएंट आपको चुनना होता है। उसके बाद व्यू फ्री कोर्स देख रहे हैं, इस पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद जो है यह खुल जाएगा। यहाँ पे अब आपसे पूछा जाता है कि जो आपका ऑटो है वो किस साल में रजिस्टर है, वो आपको आरसी पे लिखा होता है। तो जिस साल में आप गाड़ी खरीदते हैं ना वो आपको पूछा जाता है, तो वो आपको यहाँ पे दे देना है। मान लीजिए कि आपका जो है 2020 का है तो 2020 जो है यहाँ पे चुन लेना है। और यह चुनने के बाद यहाँ पे आरटीओ कहा जा रहा है, मतलब जो भी आपका गाड़ी का नंबर है, मतलब यूपी चौदह, यूपी सत्रह, यूपी अठारह, D L zero six, D L zero seven, वो ऐसा आपको लिखना होगा जो सभी आपके एरिया का होगा। अलग अलग स्टेट में अलग अलग होता है। मान लीजिए कि आपके गाड़ी गाड़ी जो है यूपी चौदह से शुरू होता है, तो यहाँ पे यूपी चौदह टाइप करेंगे तो ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं गाजियाबाद का है तो यह चुन लेना है और इसके बाद जो है व्यू कोर्स पे क्लिक कर देना है। अब आपसे यहाँ पे पूछा जाता है कि जो आपका पिछला पॉलिसी था वो कब एक्सपायर हुआ है, तो जी पिछला पॉलिसी जितनी भी तारीख को एक्सपायर हुआ है वो आपको बताना है। उसके लिए यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर पीछे जाना है तो इस पर क्लिक करेंगे या इस एरो पे, तो यह आप पीछे चले जाएंगे। मान लीजिए कि आगे एक्सपायर होने वाला होगा तो इस तरीके से आप आगे जा सकते हैं। और उसके बाद जो है जिस डेट को एक्सपायर हो रहा होगा, मान लीजिए नवंबर में आठ तारीख को हो रहा है तो आठ वाले पे चुन लेना है। और अगर आपको कई बार जो है नहीं पता होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपल सा नीचे देख रहे हैं don't know policy expiring date, इस पर क्लिक कर देना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का insurance क्या होता है कि फेल हो गया रहता है, उनको पता नहीं होता, तो वो ये वाला चुन सकते हैं। उसके बाद पूछा जाता है कि कब एक्सपायर हुआ, मान लीजिए कि 45 से 90 दिन या 90 कब हुआ आपको पता ही नहीं बिल्कुल, तो आप सबसे बेस्ट ये है कि नीचे वाला चुन लो। और अगर पता है तो जैसा मैंने बताया कि डेट आपको चुन लेना है कि इस डेट को एक्सपायर हो रहा है। अब आपसे पूछा जाता है कि जो क्लेम है वो आपने पिछले insurance कंपनी से लिया है, जो आपका पिछला insurance जिस कंपनी से चल रहा है, अगर लिया है तो बताना है, अगर नहीं बता लिया है तो आपको नो यहाँ पे चुनना है। तो यस नो में बिल्कुल सही जवाब देना है, गलत नहीं करना है। उसके बाद जो है आपको जो जो कंपनी वहाँ पे दे रही होगी insurance उसका सारा लिस्ट खुल करके आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी यहाँ पे एक ही कंपनी है। अगर आपके एरिया में ज़्यादा कंपनी का जो अवेलेबल होगा insurance तो यहाँ पे ज़्यादा कंपनी का भी यहाँ पे आएगा, तो आप चुन सकते हैं। तो यहाँ पे इसमें जो है दो तरीके का प्लान आया है। पहला आया है कि थर्ड पार्टी, अगर आपको थर्ड पार्टी करना है तो यह वाला में चुनना है। यहाँ पे देखते लिखा हुआ है थर्ड पार्टी प्लान, देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है नीचे में कॉम्प्रेहेंसिव। अब दोनों में क्या अंतर है मैं एक बार बता देता हूँ। अगर आप थर्ड पार्टी लेते हैं तो आपका गाड़ी कवर नहीं होता है, लेकिन फर्स्ट पार्टी लेते हैं तो आपका गाड़ी भी कवर होता है, बस यही अंतर है। तो चलिए मान लीजिए कि आपको सिर्फ थर्ड पार्टी लेना है ताकि आप पुलिस वाले से बच जाए, आपको पुलिस वाला फाइन ना करे और कोई इशू भी ना हो, तो उसके लिए थर्ड पार्टी लोग ज़्यादातर लेते हैं। तो उसके लिए मान लीजिए कि यह आपको थर्ड पार्टी लेना है तो आपको सिंपल से क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, यहाँ पे कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आपको क्या करना है, जो गाड़ी ऑनर है, जो गाड़ी मालिक है, उसका नाम जो भी होगा वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। और यह करने के बाद ईमेल आईडी कहा जा रहा है, तो जो सा भी आपका ईमेल आईडी होगा वो जरूर देना, क्योंकि इसी ईमेल आईडी पे पॉलिसी कॉपी जाता है। चलिए मैं यहाँ पे दे देता हूँ। उसके बाद जो है डेट ऑफ बर्थ, मतलब जन्मदिन कहा जा रहा है, तो यह जन्मदिन जो गाड़ी मालिक होगा उसके आधार कार्ड पे देख लेना है, वोटर आईडी कार्ड जो भी उसके पास प्रूफ होगा उसमें जिस जो भी डेट होगा जन्मदिन का उसका, वो आपको यहाँ पे दे देना है। और यह देने के बाद एड्रेस देना है, तो जो सा भी आपका एड्रेस होगा आरसी पे लिखा हुआ वही एड्रेस यहाँ पे दे देना है। चलिए मैं यहाँ पे सीधा लिख दे रहा हूँ डेमो एड्रेस, आप लोग का जो भी एड्रेस होगा वो कंप्लीट एड्रेस यहाँ पे लिख देना है जो आरसी पे लिखा हुआ होगा। और यह करने के बाद कंटिन्यू देख रहे हैं, इस पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद जो है कुछ इस तरीके से खुल करके आ जाएगा। यहाँ पे बता देना है कि गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है, मतलब जो गाड़ी नंबर प्लेट पर लिखा रहता है यूपी चौदह D U one two three four या जय इस तरीके से यूपी चौदह ए बी इस तरीके से लिखा रहता है नंबर, तो वो नंबर आपको लिखना होता है। यूपी चौदह तो ऑलरेडी लिखा हुआ है, आगे का नंबर सिर्फ लिख देना। मान लीजिए कि यहाँ पे बी यू है तो बी यू कर दूंगा और यहाँ पे नंबर जो भी है, मान लीजिए गाड़ी नंबर वो यहाँ पे देता हूँ चार अंक का। यहाँ पे इंजन नंबर कहा जा रहा है, तो जो सा भी आपका इंजन नंबर है वो आपको यहाँ पे लिख देना है। यह भी इंजन नंबर आपके आरसी पे लिखा हुआ था, कंप्लीट इंजन नंबर आपको यहाँ पे लिखना है। ऐसा नहीं कि सिर्फ कुछ नंबर लिख देना, पूरा लिखना है और बिल्कुल सही लिखना है। उसके बाद जो चेचिस नंबर के लिए कहा जाएगा, जिसका ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, तो चेचिस नंबर जो भी होगा आपके गाड़ी का वो आपको यहाँ पे लिख देना है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन डेट कहा जा रहा है, यह भी आपके आरसी पे लिखा हुआ होता है, तो वहाँ से देख करके और दे देना है। मान लीजिए कि आपका जो है जुलाई में एक्सपायर हो, जुलाई में आपका गाड़ी लिया है आपने, तो जुलाई और डेट मान लीजिए आठ तारीख को जुलाई को अपने आपका रजिस्ट्रेशन है, तो वो आपको यहाँ पे इस तरीके से चुन लेना है। यहाँ पे प्रीवियस पॉलिसी नंबर कहा जा रहा है, मतलब जो जो पिछला पॉलिसी चल रहा है उसका पॉलिसी नंबर आपको देना होगा। जो भी पॉलिसी नंबर होगा वो यहाँ पे दे देना है। जो insurance की कॉपी होगा उस पर देखेंगे तो वहाँ पे लिखा हुआ रहता है पॉलिसी नंबर, वो वाला नंबर यहाँ पे दे देना है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि प्लीज़ सेलेक्ट प्रीवियस insurance, मतलब पिछला insurance जो था वो किस कंपनी का था वो आपको बताना होगा। तो यहाँ पे काफ़ी सारे लिस्ट मिलेंगे, जो भी कंपनी का होगा वो आपको यहाँ पे चुन लेना है। चलिए मैं कोई भी एक चुन लेता हूँ। उसके बाद कहा जा रहा है कि क्या आपका गाड़ी जो है फाइनेंस था, अगर फाइनेंस पे है तो यहाँ पे यस करेंगे और बता देंगे कि किस कंपनी से है और उस कंपनी का ब्रांच क्या है वो भी बताना है। अगर नहीं है तो नो पे सेलेक्ट कर लेंगे और व्यू समरी पे क्लिक कर देंगे, जिसके बाद जो है सारा यह डिटेल आ जाएगा यहाँ पे। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे जैसे व्हीकल डिटेल हो गया, एडिशनल डिटेल हो गया, कस्टमर डिटेल हो गया, ये सारा डिटेल जो है आपको सही से चेक कर लेना है कि कोई गलती ना हो। अगर आपको सब चीज़ सही लगता है तो आपको सिंपल सा इस पर टिक कर देना है और उसके बाद प्रोसीड टू पेमेंट देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे प्रोसीड पे क्लिक करते हैं या कुछ इस तरीके से वेरीफाई करने लगेगा तो आपको इसको थोड़ा सा वेट करना है, तो उसके बाद जो है यह खुल करके इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पे आप एटीएम कार्ड जिसको डेबिट कार्ड कहते हैं उससे credit card, net banking, UPI, wallet और ईएमआई किसी से भी पेमेंट कर सकते हैं। ईएमआई पे मतलब कि किस्त में जमा करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए जरूरी है कि आपके पास क्रेडिट कार्ड हो तभी आप ईएमआई पे कर पाएंगे। अब मान लीजिए कि आपने क्रेडिट कार्ड से करना है तो क्रेडिट कार्ड चुन लेना है। यहाँ पे जो कार्ड नंबर होगा वो आपको यहाँ पे लिख देना है। यहाँ पे जिसका नाम लिख देना है जिसका आप कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ पे एक्सपायरिंग मंथ लिख देना है, एक्सपायरिंग ईयर लिख देना है और यहाँ पे तीन अंक का पीछे कोड होता है वो लिख देना है। और यहाँ पे पे देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक करके और पेमेंट कर लेना है। जैसे पेमेंट करते हैं आपका पॉलिसी का कॉपी जो है मिल जाता है, उसको आपको प्रिंट करवा लेना है किसी साइबर कैफे वाले के पास या किसी के पास, जैसा मैंने शुरू में बताया, और वही आपका ओरिजिनल के रूप में काम करेगा। अगर कोई भी परेशानी होता है कहीं पे भी insurance करने में तो आप नीचे दिए गए नंबर जो है मेरा उस पर आप कॉल कर लेना, मैं आपको पूरा हेल्प कर दूंगा और ज़रूर आपका insurance हो जाएगा कम से कम दाम में। I hope को वो सारी चीज़ समझ में आ गया होगा। अगर कोई कन्फ्यूजन है या कुछ और आप जानना चाहते हैं तो हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।